नमस्कार। वर्तमान में झारखंड में एक योजना की धूम मची हुई है। लोग हर हमेशा उसी योजना के बारे में बात कर रहे हैं और वो योजना है Abuaa Awas Yojna. बहुत ही अच्छी स्कीम है। आइए आज हम लोग इसी योजना के बारे में देखेंगे डिटेल से कि इस योजना में कितने रुपये का लाभ मिलेगा, मतलब कितना रुपया आपको मिलेगा। साथ में सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि ये योजना है क्या, कैसा घर बनेगा, कौन है इसके लिए योग्य, क्या कागजात लगेगा और परिवार में किसके नाम से आपको भरना है इस योजना में, और साथ ही अन्य बहुत प्रकार की जानकारियां जो आपको इस वीडियोस के माध्यम से मिलेगी। क्योंकि आप क्या करते हैं कि अपने नाम से इस फॉर्म को भर देंगे, Abuaa Awas Yojna वाला फॉर्म, जबकि आपको अपने नाम से नहीं भरना है। ध्यान रहे, मैं आपको अभी वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इन सभी चीज़ों को देखें, लेकिन उससे पहले हम लोग देख लेते हैं कि हमारे मुख्यमंत्री जी ने क्या घोषणा की थी। 15 नवंबर झारखंड स्थापना दिवस के दिन उन्होंने इस योजना की शुरुआत की है, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी ने, जिसमें आप देख सकते हैं कि राज्य के 8 लाख से अधिक गरीब लोग जिनके पास आवास नहीं है, जिनके पास घर नहीं है, पक्का मकान नहीं है, उनको Abuaa Awas Yojna से जोड़ा जाएगा। तो इस योजना को क्रियान्वित जो है वो 15 नवंबर के बाद से होना शुरू हो गया। हालांकि घोषणा बहुत पहले ही हो गई थी, लेकिन 15 नवंबर से ये बिल्कुल अपने क्रियाशीलता पर आ चुकी है। साथ ही आप देख सकते हैं ये डीसी देवघर का एक ट्वीट है Abuaa Awas Yojna के बारे में। चाहे तो आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं या नहीं तो आप हमारे वीडियो को बस देख लीजिए, आपको पूरा पूरी समझ में आ जाएगी। ए ए वाई यानी Abuaa Awas Yojna के लिए जो फॉर्म है वो आपको शिविरों में जमा करना है। जैसा कि आपको पता होगा, आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम लेकर के आ रही है और 24 नवंबर यानी आज से ही झारखंड के जितने भी पंचायत है सभी पंचायतों में एक एक दिन शिविर लगेगा। उसी शिविर में आपको इस फॉर्म को जमा करना है। तो आइए देखते हैं डिटेल से इसके बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं कि Abuaa Awas Yojna क्या है। झारखंड सरकार द्वारा चलाई जा रही यह एक Awas Yojna है। इसके अंतर्गत जरूरतमंद गरीब परिवार को पक्का घर बनाने के लिए सरकार आर्थिक सहायता प्रदान करती है। जो व्यक्ति गरीब हैं, जरूरतमंद है, जिनके पास पक्का मकान नहीं है, उनको पक्का घर बनाने के लिए सरकार आर्थिक सहायता प्रदान करती है Abuaa Awas Yojna के अंतर्गत में। और ये इसके अतिरिक्त, इस योजना के अतिरिक्त भी अन्य कई प्रकार की योजनाएं चलाई जा रही है, कुछ केंद्र सरकार के द्वारा, कुछ राज्य सरकार के द्वारा, जिसके अंतर्गत जिनके पास घर नहीं है उनको घर दिया जाता है। जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना का नाम आपने सुना होगा, भीमराव अंबेडकर आवास योजना का नाम आपने सुना होगा, बिरसा आवास योजना का नाम आपने सुना होगा। तो इस प्रकार से कई अन्य प्रकार की योजनाएं चलाई जा रही हैं, लेकिन ये योजना नई है जिसकी घोषणा अभी हुई है, Abuaa Awas Yojna.
अब अगला जो क्वेश्चन आता है दिमाग में वो ये कि Abuaa Awas Yojana में कितना आर्थिक मदद मिलेगा। तो इसके लिए आ, आपको मैं बता दूं कि दो लाख रुपये सहयोग राशि के रूप में मिलेगा। मतलब आपको घर बनाने के लिए दो लाख रुपये दिए जाएंगे और आपको जो घर बनाना है वो इकतीस वर्ग मीटर का घर बनाना है, तीन कमरा, एक रसोई घर, एक शौचालय बनेगा। हालांकि Abuaa Awas Yojna के अंतर्गत में सिर्फ घर का जिक्र है, रसोई घर और शौचालय का जिक्र अल, अलग से किया गया है। तो इसके लिए हो सकता है कि रसोई घर तो आपको खुद बनाना होगा, शौचालय के लिए हो सकता है कि सरकार जो आ, स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत में जो शौचालय दे रही थी, हो सकता है कि वो आपको दिया जाएगा, लेकिन तीन कमरे वाला आपको मकान मिलेगा। इसके अंतर्गत में पंचानवे मानव दिवस अकुशल मजदूरी भी मनरेगा के माध्यम से भुगतान किया जाएगा, यानी पंचानवे दिन का लेबर पेमेंट भी आपको दिया जाएगा। वर्तमान में अगर देखा जाए तो दो सौ पचपन रुपये जो है वो एक दिन का लेबर पेमेंट है, तो पंचानवे गुना दो सौ पचपन यानी चौबीस हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये आपको लेबर पेमेंट मिलेगा। दो लाख रुपये और प्लस चौबीस हज़ार दो सौ पच्चीस यानी तकरीबन सवा दो लाख रुपये आपको इस योजना के लिए मिलेंगे। इसके बाद हम लोग बात करेंगे Abuaa Awas Yojna किनको मिलेगा, कौन है जिनको मिल सकता है Abuaa Abuaa Awas Yojna. तो इस योजना का लाभ अनिवार्य रूप से महिलाओं को मिलेगा। महिला की मृत्यु या अनुपस्थिति होने पर परिवार के पुरुष के नाम पर लिया जा सकेगा। मतलब आप फॉर्म जो लेंगे उस फॉर्म में अपने नाम से नहीं भरिएगा। पुरुष अगर आप देख रहे हैं हमारी वीडियो को तो आप अपने नाम से इस योजना में फॉर्म नहीं भरिएगा, क्योंकि इस योजना का लाभ अनिवार्य रूप से महिला को मिलना है। महिला की मृत्यु हो जाने पर, अगर किसी परिवार में महिला नहीं है या उनकी मृत्यु हो चुकी है, तो वैसी स्थिति में जो है वो पुरुष के नाम पर लिया जा सकेगा। अगर आपके परिवार में महिला है तो पुरुष के नाम पर ना भरें, क्योंकि इस योजना का लाभ अनिवार्य रूप से महिलाओं को मिलेगा, ध्यान रहे इस बात की। और इस योजना का लाभ वैसे परिवारों को नहीं मिलेगा जिनको पहले से आवास मिला है, पुरुष के नाम पर भी, चूंकि हम यहाँ बात परिवार की कर रहे हैं। और एक परिवार का मतलब होता है पति पत्नी और जो उनके अठारह से कम के बच्चे होते हैं वो सारे मिला करके, या यहाँ पर हम लोग बोलें तो अविवाहित बच्चे। तो इस प्रकार से अगर पति के नाम से पहले से प्रधानमंत्री आवास आया है, पत्नी के नाम से आप भर दीजिएगा तो वो उनको लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि नियम ही है कि इस योजना का लाभ उन्हीं परिवारों को दिया जाएगा जिनको पहले किसी योजना का लाभ नहीं मिला है। जितनी भी प्रकार की योजनाएं चलाई जा रही है केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा, जिसमें मैंने कुछ योजनाओं के बारे में भी बताया था, प्रधानमंत्री आवास योजना, अंबेडकर Awas Yojna, इस प्रकार से जो भी योजनाएं चल रही हैं उनका लाभ अगर पहले से आपको नहीं मिला है तब जाकर के आपको मिलेगा। इसके बाद बात करते हैं कि Abuaa Awas Yojna की योग्यताएं क्या है, मतलब किनको मिल सकता है, कौन-कौन है योग्य। तो सबसे पहली बात, वैसे ग्रामीण परिवार जो गरीब एवं अभावग्रस्त हो। और एक और बात जो मैंने अब बोलना आपको भूल गया वो ये कि इस योजना का लाभ केवल ग्रामीण परिवारों को मिलेगा, ये शहरी आवास नहीं है। प्रधानमंत्री Awas Yojna जो है वो दो तरीकों से चलाई जाती है, शहरी क्षेत्रों के लिए और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए। लेकिन ये योजना सिर्फ ग्रामीण परिवारों के लिए है जो गरीब और अभावग्रस्त हैं। इसके अलावे जो कच्चे घरों में रहने वाले हैं, जिनके पास पक्का मकान नहीं है, जिनके पास घर नहीं है या दूसरों के ऊपर आश्रित निराश्रित परिवार हैं, वैसे परिवारों को इनका लाभ मिलेगा इस योजना का। और साथ में जो विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह हैं उनको इसका लाभ मिलेगा। इसके अलावे अगर कोई व्यक्ति प्राकृतिक आपदा के शिकार हैं, मान के चलिए कभी बरसात में या कभी आंधी तूफान में उसका झुग्गी झोपड़ी उजड़ गया है, प्राकृतिक आपदा का शिकार हुआ, घर गिर गया है अधिक अत्यधिक बारिश होने के कारण, तो वैसे लोगों को इनका लाभ, इस योजना का लाभ जो है वो दिया जाएगा। और साथ में कानूनी तौर पर जो रिहा किया गया बंधुआ मजदूर है, जो पहले बंधुआ मजदूर के रूप में काम किया करते थे, उनको रिहा कर दिया गया अब, तो वैसे लोगों को इसका लाभ मिलेगा। और Abuaa Awas Yojna हेतु अब देखते हैं कि आवश्यक डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेगा। तो आवश्यक डॉक्यूमेंट की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले तो आवश्यक डॉक्यूमेंट में आधार कार्ड, बैंक खाता और मनरेगा का जॉब कार्ड, ये तीन चीज़ आपके पास होना ही चाहिए, तभी आप जो है वो इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। तो ये तीनों जो है वो अनिवार्य रूप से है। इसके अलावा कुछ अन्य दस्तावेज भी आपको लगेगा, जैसे जहां पर आप आवास बना रहे हैं वहां के ज़मीन का पर्चा भी आप उसके साथ अटैच कर दें और जिस प्लॉट पर बना रहे हैं उस प्लॉट को आप अंडरलाइन कर दें। और इसके अलावा अगर आपके पास राशन कार्ड है तो राशन कार्ड भी दे सकते हैं, हालांकि ये अनिवार्य रूप में नहीं है, लेकिन ऊपर के तीनों चीज़ें जो है वो अनिवार्य हैं, वो देना ही होगा। अगर ये है तो ठीक है, नहीं है तो भी चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं। इसके अलावे अब आपको मैं ये बताता हूँ कि आप Awas Yojna का फॉर्म कहाँ जमा करेंगे। तो सबसे पहली बात कि आप Awas Yojna का फॉर्म जो है वो अपने नज़दीकी प्रज्ञा केंद्र या ब्लॉक ऑफिस या अन्य जो दुकानें होती हैं आमतौर पर वहाँ से आपको मिल जाएंगी, तो आप वहाँ से प्राप्त कर लें। मैं अभी आपको फॉर्म दिखाऊंगा। और साथ में इस योजना का फॉर्म जो है वो ऑफलाइन के माध्यम से जमा होगा, ऑनलाइन नहीं होगा ये फॉर्म। तो इसीलिए आप कहीं ऑनलाइन के चक्कर में ना पड़ें, ठग के चक्कर में ना पड़ें, आपको ऑफलाइन के माध्यम से इसको जमा करना है। और फॉर्म को भर करके उसके साथ जो जो मैंने कागजात बताए वो सारे कागजात की छाया प्रति आपको लगा देनी है। और आपके पंचायत में जिस दिन शिविर लगेगा, चूँकि आज से ही शिविर लगना शुरू हो गया, तो जिस दिन आपके पंचायत में शिविर लगेगा उसी दिन आपको क्या करना है, Abuaa Awas Yojna का एक अलग से स्टॉल लगा हुआ होगा, उस स्टॉल पर आपको जो है वो अपना फॉर्म जमा कर देना है ताकि आपको इसका लाभ मिल सके। और साथ में इसकी रसीद प्राप्त कर लेनी है। जैसे ही आप जमा करते हैं फॉर्म तो उसका एक रिसिप्ट कॉपी आपको ले लेनी है। अब Abuaa Awas Yojna कब तक आपको मिलेगा, मान लीजिए फॉर्म तो अभी जमा हो रहा है, लेकिन कब तक आपको इसका लाभ मिल सकता है? तो देखिए, अभी शिविरों के माध्यम से जो है वो आवेदन पहले प्राप्त किया जाएगा और शिविर जो है वो 26 दिसंबर तक है। मतलब आप मान करके चलिए कि इस साल पूरा पूरी शिविर में ही खत्म हो जाएगा। अगले साल यानी जनवरी 2024 के के बाद जो है आपने जितने भी आवेदन दिए हैं, जितने भी शिविरों में आवेदन प्राप्त हुआ है, उन सारे आवेदनों की पहले जांच की जाएगी, फिर उसके बाद उनका वेरिफिकेशन किया जाएगा, क्या वो सच में गरीब हैं, क्या सच में वो योग्य हैं, क्या प्राथमिकता के आधार आधार पर उनकी पहले बनती है आवास। तो इस प्रकार से जांच की जाएगी, जो कि आपके लोकल लेवल के जो भी अफसर या जो मुखिया वगैरह होंगे उनके माध्यम से ये काम हो जाएगा। और उसके बाद जो है वो इस योजना का लाभ अतिशीघ्र आपको मिलेगा प्राथमिकता के आधार पर। जैसे 8 लाख लोगों को इस योजना का लाभ मिलना है, लेकिन शुरू में हो सकता है कि 2024 में 2 लाख लोगों को मिले, उसके बाद 2 लाख लोगों को मिले, तो एक ही बार में सबको नहीं मिलेगा। प्राथमिकता के आधार पर जो बहुत ज़्यादा गरीब है, जिसको बहुत ज़्यादा अर्जेंट है, पहले उनको मिलेगा, उसके बाद शेष लोगों को मिलेगा। अब देख लेते हैं थोड़ा सा Abuaa Awas Yojna के फॉर्म को। हो सकता है कि आपके ब्लॉक में जो फॉर्म हो वो थोड़ा अलग टाइप का हो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। इसी प्रकार का आपको फॉर्म मिलेगा जिसमें आपको अपना जिला, प्रखंड, पंचायत, लाभुक का नाम, पिता पति का नाम, ये सब आपको लिख देना है। इसमें अनिवार्य रूप से हम बोले कि महिलाओं का नाम ही भरना है। उसके बाद यहाँ पर सारा detail, job card number, Aadhaar number, bank खाता, IFSC code, mobile number ज़रूर आप भरिएगा और अपने पूरे परिवार का विवरण यहाँ पर भर देना है। परिवार में मैंने आपको बताया कि पति पत्नी और जो अविवाहित बच्चे हैं उन सबों का विवरण आपको भर देना है। साथ में अगर आपका कोई भाई है जिनकी शादी उदी हो चुकी है, वो अलग रह रहे हैं, तो उनका आपको अपने परिवार में जिक्र नहीं करना है, वो अलग से भर सकते हैं। आय का स्रोत, आप कितना क्या काम करते हैं और साथ में आपकी वार्षिक आय कितनी है। उसके बाद देखिए वर्तमान में स्थिति क्या है, क्या आपके पास घर नहीं है, क्या आपके पास अगर घर है तो कच्चा है या पक्का है, अगर पक्का है तो उसमें कितने कमरे हैं, उसका यहाँ पर आपको डिटेल देना है। फिर यहाँ पर ज़मीन से संबंधित प्लॉट संख्या, जिस ज़मीन पर आप बना रहे हैं वो कैसे है, कहीं वो विवादित तो नहीं है, क्या आप आदिम जनजाति के हैं, क्या आप बंधुआ मजदूर जो है वो रिहा किए गए हैं, क्या आप दिव्यांग तो नहीं हैं, प्राकृतिक आपदा के शिकार तो नहीं है। तो इस प्रकार से आपको सारे चीज़ों को लिखना है। साथ में क्या आपको इससे पहले किसी योजना का लाभ मिला है, जितना भी Awas Yojna के बारे में मैंने बताया। और मैं एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, मतलब अगर आप दिव्यांग कैंडिडेट हैं, तो आप अपना भी सर्टिफिकेट ज़रूर लगा दें, क्योंकि आपकी प्राथमिकता जो है वो देखी जाएगी, आपको प्राथमिक स्तर पर सबसे पहले मिलना है। तो जो दिव्यांग व्यक्ति हैं वो ज़रूर भरें और साथ में वो अपने जो दिव्यांगता का छाया प्रति है वो ज़रूर लगा दें। और क्या आपके पास 3 पहिया 4 पहिया वाहन है, क्या कृषि उपकरण है, क्या आप सरकारी नौकरी में है, या फिर क्या आप जनप्रतिनिधि हैं, क्या आप इनकम टैक्स पे करते हैं, क्या आप प्रोफेशनल टैक्स पे करते हैं, क्या आपके पास रेफ्रिजरेटर है, 2.5 एकड़ से ज़्यादा सिंचित भूमि है, 5 एकड़ से ज़्यादा सिंचित भूमि है। ये सारे डिटेल्स को यस नो यस नो करके उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना हस्ताक्षर, या अगर आप हस्ताक्षर नहीं करते हैं तो अंगूठे का निशान देना है। और देखिए ये वाला नीचे वाला है पावती रसीद, ये वाला पावती रसीद जो है वो आपको प्राप्त कर लेनी है। यहाँ डेट, यहाँ आवेदन संख्या दे दिया जाएगा और साथ में वहाँ पर जो भी शिविर में जो व्यक्ति होंगे जिन्होंने ये इंस्टॉल लगाया हुआ होगा Abuaa Awas Yojna का, उनसे आपको जो है वो रसीद प्राप्त कर लेनी है साइन करा करके। तो इस प्रकार से आप जो है वो इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको इस योजना के बारे में पूर्ण रूपेण जानकारी प्राप्त हो गया होगा। वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा और साथ में हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी इस योजना का लाभ मिल सके, उन्हें भी पहले जानकारी हो सके। क्योंकि अगर आपके पास जानकारी नहीं है तो आप गलत तरीके से फॉर्म भर के दे सकते हैं और आप इस योजना से वंचित रह सकते हैं। तो इसी प्रकार से अन्य योजनाओं की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। धन्यवाद।